लबनान का हिजबुल्ला गाजा युद्ध के बीच इसराइल को ऐसे ऐसे जटके दे रहा है जिसकी वज़ा से उत्री बॉर्डर पर इसराइली फॉज की कमर तूटती जा रही है पहले तो सेनिकों की जान का नुकसान वहीं दूसरी तरफ नुकसान सेन्ने उकर्णों और हत्यारों का जिनकी कीमत अर्बोड डॉलर में है इसराइली सेना को हिजबुल्ला के साथ अगोशित जंग लड़ना सबसे ज्यादा महगा पड़ रहा है और तो और हिजबुल्ला अब इसराइल के कई सम्वेदन शील सेन्ने ठिकानों की जानकारी तक ले चुका है जिसकी वज़ा से इसराइल के भीतर सेन्ने ठिकानों, हत्यार कार खानों और फैक्ट्रियों जैसे एहम टार्गेट अब हिजबुल्ला के निशाने पर है और अब इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने 11 अगस्त 2024 को इसराइल पर सिलसिलेवार तरीके से कई बड़े हमले किये हैं हिजबुल्ला का कहना है कि उसने IDF के कई ठिकानों पर गोला बारूद बरसाया है हिजबुल्ला ने अपने एक बयान में कहा कि उसने सुभा करीब 7 बच कर 30 मिनट पर अलमर्ज मिलिटरी साइट पर गोली बारी की है इसके बाद करीब 9 बज कर 15 मिनट पर हिजबुला के लड़ाकों ने अलराहेब मिलिटरी साइट पर जमा हो रहे इसराइली सैनिकों के उपर हमला कर दिया और इसके बाद बिरकत रिशा मिलिटरी साइट पर हिजबुला ने IDF के जमावडे पर सीधे रॉकेट दागे हिजबुला का कहना है कि उसने इस हमले के ठीक बाद मिताद बैरिक्स पर इसराइली सैनिकों के एक और जमावडे पर अटेक कर दिया और इसके तकरीबन पाँच मिनट बाद ही हिजबुला के लड़ाकों ने अलमलीकिया मिलिटरी साइट पर एक बड़ा ड्रोन अटेक किया है इस हमले में हिजबुला ने IDF के जासुसी उपकरणों को उड़ाने का दावा किया हिजबुला के मुताबिक उसने कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में IDF के अल-ालम सैनने अड़े पर भी कई जासुसी उपकरणों को ध्वस्त कर दिया है और इसी सैनने अड़े पर शाम गो करीब 4 बज़ कर 22 मिनट पर कई रॉकेट भी फायर किये गए और इस हमले के बाद हिजबुला ने एक बार फिर से अल-मलीकिया सैनने अड़े पर फर्स्ट परसन व्यू ड्रोन फायर कर दिया और शाम होते होते करीब 7 बज़ कर 20 मिनट पर हिजबुला ने इसराइल लिबनान सीमा पर बसे आलजिर्दा मीटिंग पॉइंट पर एक और हमला किया यहाँ पर भी इसराइली सैनने के खटा हो रहे थे आपको बता दे कि इन हमलों से पहले इसराइली सैना ने हिजबुला को बहुत बड़ा जटका दिया था दरासल आईडियफ ने अपने हवाई हमलों में तीन बड़े लड़ाकों को मार गिराया था AIDF ने लिबनान के बलिदा कब्जे में हिजभुला के लड़ा के मुहम्मद हानी हैदर को ठेर कर दिया था इसके बाद हदाता कजबे के आली समीर हिजाजी को भी AIDF ने मार गिराय था और इसके बार लिबनान के बेतलिफ कस्भे के फुसिन गडबान की बी इसेली सेना ने हत्या कर दी आपको बता दे की इसेना ने अलताइबे और मारोब कस्भे और यातेर के बाहरी इलाकों पर बंबارी की थी जिसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है और इस हमले को लेकर लिबनान की न्यू जेजंसी आलमयादीन का कहना है कि इस हमले में पांच इसराइली मूल के लोग घायल हुए है